जय माता दी दोस्तों, TAPOBHOOMI Classes पर मैं अवधेश भदौरिया आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा में कुछ इस तरीके के प्रश्न आपको देखने को मिल रहे हैं। डेली चार से पाँच प्रश्न आ रहे हैं। इन प्रश्नों को दोस्तों हम Logic इक्विवेलेंट कहते हैं या फिर Logic वाले कथन एवं निष्कर्ष कहते हैं। दोस्तों, वैसे मैं इसके लिए दो वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। अभी 2022 में जो पेपर हो रहे हैं उनमें केवल दो Logic के प्रश्न आपसे पूछे जा रहे हैं, एक तो if logic का और एक और Logic का। और इन दोनों ही Logic के लिए मैंने दो वीडियो बना दिए हैं, दोनों तकरीबन 20-20 मिनट के वीडियो हैं। ठीक है, आप में से काफ़ी लोगों ने वो वीडियो देखे और ज़्यादातर लोगों को उन वीडियो से समझ में आ गया और वो डेली जो भी पेपर देने जा रहे हैं बच्चे वो इन न, इन प्रश्नों में अपना स्कोर कर भी पा रहे हैं। चार साल पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने इन दो Logic के अलावा और भी काफ़ी लॉजिकों को इकट्ठा करके समझाया था। तो वह एक बड़ा लेक्चर था जो कि तकरीबन 40 मिनट का लेक्चर था। लेकिन दोस्तों, इस बार की परीक्षा के लिए आपको वो लेक्चर देखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपने ये दो लेक्चर देख लिए हैं, आपको क्लियर समझ में आ गया है तो भी ये वीडियो आपके लिए है, और अगर आपको क्लियर समझ में नहीं आ पाया था तो भी आपके लिए है। इस वीडियो में मैं एक फाइनल टचअप दूंगा इस तरीके के सवालों के लिए, ताकि इस तरीके के सवालों में आपसे कभी कोई गलती ना हो। तो दोस्तों, सबसे पहले आप, आपको बता दें कि सवाल आता कैसा है। सवाल ऐसा एक कथन लिखा रहेगा, इस कथन में दो सेंटेंस होते हैं, हमेशा ध्यान रखना। ये देखिए, आप अधिकारी को लिखित में शिकायत देंगे तो वह कार्रवाई करेगा, यह वह कार्रवाई करेगा, ये दूसरा सेंटेंस है और ये पहला सेंटेंस है। उसके बाद इन्हीं सेंटेंस को, ये जो सेंटेंस लिखा है इसको एक बार लिखेंगे, फिर इसका निगेटिव लिख देंगे, फिर दूसरा सेंटेंस लिखेंगे, फिर उसका निगेटिव लिख देंगे। इस तरीके से चार ऑप्शन, चार निष्कर्ष लिखेंगे, फिर वो ऑप्शन बनाएंगे, यहाँ पर ऑप्शन बनाएंगे और हर ऑप्शन में दो दो निष्कर्षों का जोड़ा बनाएंगे और पूछेंगे कि कौन सा आंसर सही है। एक में बारह लिख देंगे, चौंतीस लिख देंगे, तेईस लिख देंगे, बत्तीस लिख देंगे, कुछ इस तरीके से वो निष्कर्षों के जोड़े बनाते हैं। तो मैं आपको बता दूं, फाइनल टचअप में आपको क्या देखना है। शॉर्ट रिवीजन है ये एक तरीके से आपका। अगर आपने पहले ये वीडियो नहीं देखे हैं तो उनको आप देख लीजिए इफ और और Logic के। देखो, ऐसे सवालों में आपको सबसे पहले तो ये पहचानना है कि Logic कौन सा दिया है। बहुत से बार हमने देखा है बच्चे ये ध्यान भूल जाते हैं कि Logic कौन सा दिया है। अगर यदि तो लिखा है सवाल में, यदि तो, तो if logic दिया है, और अगर या तो लिखा है, या तो या अथवा, तो और Logic है। ठीक है, इफ एंड और। सबसे पहले तो ये चेक करना है Logic कौन सा है, Logic के हिसाब से आंसर बदल जाएंगे। Logic चेक कर लिया, उसके बाद हम वाक्यों को संकेत में बदलेंगे। ठीक है, जैसे जो वाक्य लिखा है ना, यदि, अधिकारी को लिखित में शिकायत देंगे तो इसको ए लिख देंगे, पहले सेंटेंस को ए नाम दे देंगे, दूसरे सेंटेंस को बी नाम दे देंगे। अब ये सेंटेंस किसी भी तरीके से लिखे हों, पॉजिटिव में, नेगेटिव में, आप इनको ए ही नाम देना, इसको बी ही नाम देना, ठीक है। दोनों को ना, दोनों का नामकरण हम कर देंगे। अब जैसे ही हमने वाक्यों को संकेत में बदल दिया, उसके बाद जो निष्कर्ष लिखे होंगे, चार निष्कर्ष लिखे होंगे, उनको भी संकेत में बदलेंगे। जैसे, जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पर हम देखेंगे, जैसे ये वाला है, हमने इसको निष्कर्ष में लिख, इसको संकेत में लिख दिया ए और इसको संकेत में लिख दिया बी। तो ये देखिए, पहला वाला सेंटेंस जो है, आप अधिकारी को लिखित में शिकायत करेंगे, इसका मतलब क्या हुआ, इसको हम ए ही लिखेंगे क्योंकि ये ए ही है, बिल्कुल ए जैसा लिखा है। दूसरा क्या है, आप अधिकारी को लिखित में शिकायत नहीं करेंगे, बिल्कुल ए जैसा ही लिखा है लेकिन नहीं और आ गया, नॉट और आ गया, तो नॉट के लिए एक चिन्ह हमने डिसाइड किया है कि ऊपर बार लगा देंगे, इसका मतलब है नॉट, और इसको पढ़ा करेंगे ए नॉट. वह कार्रवाई करेगा, बिल्कुल बी जैसा लिखा है तो इसका चिन्हकरण कर देंगे और यहाँ बी लिख देंगे। वह कार्रवाई नहीं करेगा तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, बी नॉट. तो इस तरीके से हमको दूसरे टाइम पर निष्कर्षों के, निष्कर्ष के वाक्यों को संकेत में बदलना है। अगर कहीं पर सकता है लिखा हो कि ये काम कर सकता है, तो वहां पर हम चिन्ह क्या देंगे, स्टार। जैसे मान के चलिए ये लिखा हो ए के बारे में सकता लिखा हो तो ए स्टार, बी के बारे में सकता लिखा हो तो बी स्टार, ठीक है। इस तरीके से नामकरण कर देंगे। ये नामकरण हमारे खुद के बनाए हुए नामकरण है, आप कुछ और भी कर सकते हैं अगर आपका मन हो तो। उसके बाद जो ऑप्शंस लिखे होंगे उन ऑप्शंस को हम संकेतों में बदल लेंगे और फिर हम उत्तर को चेक करेंगे, ठीक है। देखिए ऑप्शंस को संकेत में कैसे लिखा जाता है, यहां पर देखते हैं। ये देखिए तीन और एक, अब तीन नंबर पे क्या लिखा है, बी लिखा हुआ है, तो हमने ऑप्शन में बी लिख दिया। और एक नंबर पे क्या लिखा है, ए लिखा है, तो हमने ए लिख दिया। हमने ऑप्शन को बी ए संकेत में लिख लिया। दूसरे ऑप्शन को संकेत में लिखना है, चार को क्या लिख सकते हैं, बी नॉट लिख सकते हैं। दो को क्या लिख सकते हैं, ए नॉट लिख सकते हैं, इसको भी हमने संकेत में लिख लिया। सी वाले ऑप्शन को लिखेंगे, चार को क्या लिख सकते हैं, बी नॉट लिख सकते हैं। एक को क्या लिख सकते हैं, ए लिख सकते हैं। डी वाले को लिखेंगे, तीन को क्या लिख सकते हैं, बी लिख सकते हैं, और दो को क्या लिख सकते हैं, ए नॉट लिख सकते हैं। हमने इन सभी संकेतों के रूप में लिख लिया। अब हमें पता होना चाहिए, याद होना चाहिए कि अगर Logic इफ का है तो आंसर ये दो में से कोई एक ही होगा। आगे से अगर हम देखेंगे तो यस यस होगा, यानी ए और बी आंसर होगा, ए और बी का पेयर। अगर पीछे से देखेंगे तो नो नो, यानी कि बी नॉट उसके बाद ए नॉट. केवल ये ही दो आंसर्स पॉसिबल हैं, इनको आपको याद करना पड़ेगा।
केवल इतना याद करना है आपको, बस फिर सॉल्व है। अब बताओ इनमें से कोई, इन दोनों में से ए बी या बी नॉट ए नॉट में से कोई एक है, ये रहा, ये बी आंसर हमारा है, ये है बी नॉट ए नॉट, तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। कभी भी सवाल को पढ़ने की गलती मत करना, सवाल अगर पढ़ोगे तो गलती हो जाएगी। ऐसे ही अगर आपका और वाला कंसेप्ट है, और वाला कंसेप्ट, तो वहां पर चार आंसर हो सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि आपके पेपर में फिलहाल केवल ये दो ही पूछे जा रहे हैं, सकता वाला अभी तक आया नहीं है, लेकिन आगे के एग्जाम में ये भी आ जाएगा। ठीक है, तो यहां देखो अगर और वाला कंसेप्ट है तो पहला वाला निगेटिव होना चाहिए ए नॉट, उसके बाद दूसरा पॉजिटिव होगा, पहला निगेटिव फिर पॉजिटिव। देखो ए नॉट बी और बी नॉट ए, यही दो आंसर हो सकते हैं। अगर सकता वाली कंडीशन आ जाए तो पहला पॉजिटिव होना चाहिए, तब दूसरा आपका स्टार होगा। पहला पॉजिटिव है तब दूसरा स्टार है। और एक चीज और ध्यान रखना हमेशा कि ये जितने भी आंसर हैं इन सभी आंसर में दोनों सेंटेंस आ रहे हैं, ए और बी, ए और बी, ए और बी, ए और बी। बिना दोनों सेंटेंस के आए कभी भी आपका आंसर नहीं आएगा। चलिए मैं और यहां पर प्रैक्टिस आपकी करवा देता हूं। जैसे यहां पर यह एक प्रश्न है कि राम, या तो राम लड़का है या श्याम लड़की है, तो ऐसे सवाल में हमको सबसे पहले क्या करना पड़ता है, स्टेप वन होता है ये चेक करना कि ये Logic कौन सा है, तो या है यानी ये और वाला Logic है। ठीक है, तो और वाले Logic के आंसर क्या हो सकते हैं, A not B, B not A, A B star और बी स्टार, वो बी ए स्टार। केवल ये चार आंसर हो सकते हैं, इनके अलावा और कोई भी आंसर नहीं हो सकता। ठीक है, और वाली वीडियो में मैंने एक बार एक सवाल में गलती से गलती कर दी थी कि उसमें मैंने बी स्टार ए स्टार को भी आंसर मान लिया। बी स्टार या ए स्टार आपका आंसर नहीं होगा। ठीक है, चलो अब या तो राम लड़का है या श्याम लड़की है, पहला स्टेप हमने देख लिया कि ये और है, तो अब इसको नामकरण कर देंगे, ये ए हो जाएगा, ये पहला सेंटेंस, इस सेंटेंस का नामकरण करेंगे बी हो जाएगा। दूसरा स्टेप हो गया। तीसरा स्टेप है निष्कर्ष जो है उनको हमको संकेत में बदलना है। राम लड़का है इसको ए लिखेंगे, राम लड़का नहीं है इसको ए नॉट लिखेंगे, राम लड़का हो सकता है इसको ए स्टार लिखेंगे, श्याम लड़की है इसको बी लिखेंगे, श्याम लड़की नहीं है इसको बी नॉट लिखेंगे, श्याम लड़की हो सकती है इसको बी स्टार लिखेंगे। अब हम क्या करेंगे, अब हम देखते हैं, देखो ये जो हमारे दिए हैं आंसर्स, ये क्वेश्चन है, ये पहला क्वेश्चन है, इसमें तीन आंसर दिए हैं, ये दूसरा क्वेश्चन है, ये तीसरा क्वेश्चन है। कथन वही है, निष्कर्ष वही है, क्वेश्चन तीन है। ठीक है, क्योंकि ज्यादा आंसर बन सकते हैं, क्वेश्चन तीन हमने ले लिए। अब देखो सबसे पहले वाले क्वेश्चन में हम चौदह को डिकोड करेंगे, चौदह को कैसे लिख सकते हैं, देखो वन का मतलब क्या है ए और चार का मतलब क्या है बी, ये आंसर होगा क्या, नहीं, गलत, तो इसको हम तुरंत ही काट देंगे।
फिर ये है चौवन, पाँच को कैसे लिखेंगे बी नॉट और चार को कैसे लिखेंगे बी, ये दोनों एक के ही आ रहे हैं, बी भी आ रही है, इसमें दोनों सेंटेंस नहीं आए तो इसको भी काट देंगे। सिक्स एंड टू, सिक्स पे बी स्टार है और अब देखो बी स्टार पहले ही आ गया, कभी भी बी स्टार पहले, कभी भी स्टार वाला पहले आ ही नहीं सकता, ठीक है, आंसर में, तो इसको भी काट देंगे, पूरा लिखने की जरूरत ही नहीं है। हालाँकि आप पूरा भी लिख दो ए नॉट तो उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पाँच और एक, पाँच पे क्या आ रहा है बी नॉट और एक पे क्या आ रहा है ए, ए और बी दोनों हैं और बी नॉट आपका पहले फिर ए है, ये कि ये हमारा आंसर होता है और मैं आंसर होता है, और मैं क्या आंसर होता है, पहला नेगेटिव और दूसरा पॉजिटिव, तो ये सही है। अगले क्वेश्चन में देखते हैं सिक्स एंड टू, अगर आप सिक्स को देखोगे तो सिक्स हमारा क्या है बी स्टार, और बी स्टार शुरू में आ गया, हटाओ, दूसरा चेक ही नहीं करना, हमेशा यही ध्यान रखना है कि स्टार पहले आ, आ ही नहीं सकता, ठीक है। फोर एंड थ्री, फोर में क्या है बी आएगा पहले और उसके बाद थ्री में क्या आएगा हमारा ए स्टार, ये हमारा आंसर हो जाएगा क्योंकि पहले आपका यस आता है उसके बाद आपका स्टार आ सकता है, तो ये फोर थ्री हमारा आंसर हो जाएगा। बाकी के चेक कर लेते हैं, वन एंड फाइव, वन हमारा ए है एंड फाइव हमारा बी नॉट है, जो कि पॉसिबल नहीं है, पहला वाला नॉट होता है दूसरा हमारा पॉजिटिव होता है। Three and six, what is three, three is A star और पहला स्टार है यानी कि गलत, तो हमारा बी आंसर सही हो जाएगा। अब देखते हैं हम इस वाले क्वेश्चन में टू कितना है हमारा, टू हमारा है ए नॉट और सिक्स कितना है बी स्टार, नॉट के साथ कभी भी स्टार नहीं आ सकता, गलत। वन एंड सिक्स, वन है ए एंड सिक्स है बी स्टार, ये बिल्कुल हमारा राइट आंसर है, पहला पॉजिटिव तो दूसरा स्टार हो सकता है, यही राइट आंसर है, बाकी दोनों नहीं होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप चेक करेंगे तो आपकी कभी भी गलती नहीं होगी। उम्मीद है आपको ये लेक्चर बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा। इस लेक्चर में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, बस आंसर्स हमको याद होने चाहिए पहले से और हमने जो नामकरण किया है वो हमारा स्पष्ट होना चाहिए। कभी-कभी ऐसा आ जाता है कि राम लड़का नहीं है सेंटेंस में लिखा हुआ है, तो भी आप सेंटेंस को ए ही नाम दीजिएगा, तो ही सेंटेंस को ए ही नाम दीजिएगा। फिर यहां पर जो लिखा है निष्कर्ष राम लड़का है, इसको ए नॉट दे देना, इसको ए नॉट नाम दे देना, क्यों, ये इसका जस्ट उलट है। और राम लड़का नहीं है, इसको ए नाम दे देना। राम लड़का हो सकता है, इसको ए स्टार ए, ए, ए नॉट का स्टार दे देना। बात एक ही है, ए देखो हो, लड़का नहीं हो सकता या लड़का हो सकता है, ए नॉट स्टार, देखो ए नॉट स्टार और ए स्टार दोनों की सेम वैल्यू है, कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों बराबर हैं एक तरीके से। मतलब क्या है कि हो सकता है या नहीं हो सकता, दो ही तो कंडीशन है, यहाँ सकते में भी दो कंडीशन है, नहीं हो सकते में भी दोनों कंडीशन है, ठीक है। नहीं भी समझ में आ रहा हो ये चीज़ तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्लियर करने की उसमें कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
तो इस तरीके से जब भी आएगा हमको बस यही पैटर्न फॉलो करना है। अगर आप शुरू में ही इसको नहीं वाले को भी ए ही मान लेंगे तो बाद में ये आंसर तो आपके हमेशा से क्लियर रहेंगे, यही रहेंगे, तो आंसर्स पे कोई डाउट नहीं जाएगा, बस आपका नामकरण थोड़ा चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके के प्रश्न आएंगे आपके। अब उम्मीद है कि आपको इसमें कोई डाउट नहीं आ रहा होगा। कोई दूसरे और भी चैप्टर हैं जिनमें आपको डाउट आ रहा है या फिर जो नए चैप्टर आ रहे हैं जिनमें आपको दिक्कत आ रही है, हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ आप हमसे व्हाट्सअप से भी जुड़ सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर है हमारा double eight three nine double four nine one zero nine. यहाँ पर आप तभी जुड़िए जब आपको आगे की परीक्षाओं की तैयारी करनी है, तो आप अपना नाम, शहर का नाम और एग्ज़ाम लिखकर हमें वहाँ पर भेज दीजिएगा, हम आपको अपनी ब्रॉडकास्टिंग लिस्ट में ऐड कर लेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।